दुनिया में कोई ऐसी मशीन नहीं है that cannot be tampered.
कि evm पे भरोसा नहीं किया जा सकता है।
क्या ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया में दखलंदाज नहीं कर रहे?
lok sabha chunav में सातवें चरण की वोटिंग से पहले evm पर एक बार फिर विवाद शुरू हो गया है। 4 जून को जनादेश सामने आने वाला है, लेकिन विपक्ष ने अभी से evm को कोसना शुरू कर दिया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वर्तमान राज्यसभा सांसद kapil sibal का कहना है कि दुनिया में कोई भी ऐसी मशीन नहीं है जिसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। सिब्बल का दावा है कि हर मशीन के साथ छेड़छाड़ हो सकती है।
A lot of people who are saying that these machines are possibly tampered, right? So we want to make sure that there's no possibility of tampering. That's all, nothing more than that. We are not saying that they are tampered. We are not saying that they are not tampered. Like any machine can be tampered. ये तो है नहीं, दुनिया में कोई ऐसी मशीन नहीं है that cannot be tampered.
विपक्ष के इस बयान से पहले amit shah भी evm को लेकर विपक्ष के एजेंडे पर सवाल खड़े कर चुके हैं। amit shah ने कहा, 4 जून को मोदी की विजय निश्चित है। 4 जून की दोपहर को आप देख लेना, rahul gandhi के लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और कहेंगे कि evm के कारण हम हारे हैं और हार के बाद खड़गे की नौकरी चली जाएगी।
4 तारीख का परिणाम कहता हूं, राहुल बाबा आपकी पार्टी को 40 भी पार करना नहीं है, मेरी बात याद रखना। और अखिलेश बाबू, कितना भी आपके प्रति सहानुभूति से मैं बात करूं, आपका 4 भी पार नहीं होना है, 4 भी पार नहीं। और 4 तारीख को दोपहर को आप देख लेना, ये राहुल बाबा के लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कि ये evm के कारण हम हारे हैं। और खड़गे साहब, आप भी समझ लेना, ये भाई बहन पर ठीकरा नहीं फूटने वाला है, ये भाई बहन पर ठीकरा नहीं फूटेगा, हार का ठीकरा खड़गे साहब पर फूटेगा और उनकी नौकरी जाने वाली।
तो वहीं पूर्व केंद्रीय मंत्री kapil sibal के बयान के बाद evm की विश्वसनीयता को लेकर एक बार फिर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। congress नेता राशिद अलवी का कहना है कि evm के साथ छेड़छाड़ की जा सकती है। वहीं bjp congress और kapil sibal के आरोपों को सिरे से खारिज करती नजर आ रही है।
मेरा मानना है कि देश के अंदर चुनाव बैलेट पेपर से होना चाहिए। evm नाकाबिले भरोसा है, टेम्पर्ड किया जा सकता है, उसकी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। evm के जरिए दुनिया के अंदर कहीं चुनाव नहीं होता, ना अमेरिका के अंदर होता है, ना इंग्लैंड में होता है, ना जापान में होता है, हिंदुस्तान के अंदर evm से होता है और इसका हमको बहुत तल्ख तजर्बा है।
चुनाव के चलते evm के ऊपर में प्रश्न उठाते जाते हैं। ये कहना कि हम प्रश्न नहीं उठा रहे हैं लेकिन मशीन में गड़बड़ हो सकती है, ये तो प्रश्न उठाना ही है। यही नेता कोर्ट के सामने भी जाते हैं, कोर्ट ने आज तक इन बातों को स्वीकारा नहीं। यही नेता evm के माध्यम से जो चुनाव होते हैं उससे चुने जाते हैं, जीतते भी हैं, तब evm को गलत नहीं मानते। तो इस प्रकार के प्रश्न उठा उठाकर चाहे इस रूप से या दूसरे रूप से, क्या ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया में दखलंदाज नहीं कर रहे?
evm की विश्वसनीयता पर सवाल खड़े करने का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी विपक्ष कई बार evm को कटघरे में खड़ा कर चुका है और सुप्रीम कोर्ट तक का दरवाजा खटखटा चुका है। लेकिन जिस तरह 4 जून से पहले evm पर माहौल गर्म है, तो विपक्ष के लिए बिल्कुल भी शुभ संकेत नहीं है। Bureau report, news 18।